दोस्तों, हम आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को शुरू करें उससे पहले आप भारतीय कंपनीज और रिसर्चर्स के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखेगा। बड़ी खबर यह है कि अब भारत दुनिया का वो पहला देश बनने जा रहा है जहां पर अब हम थ्री प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए फिफ्थ जनरेशन और सिक्स्थ जनरेशन के फाइटर जेट्स को तैयार करेंगे। यानी कि एक फाइटर जेट में लगने वाले इंजन और इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स को छोड़ करके उसके पूरे स्ट्रक्चर का मटेरियल एक मशीन के अंदर पेस्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद ऑटोमेटिक एक मशीन उस पूरे फाइटर जेट का स्ट्रक्चर को बना करके तैयार कर देगा और यहाँ पर एक भी जॉइंट हमें देखने को नहीं मिलेगा। और आप यकीन मानिए, थ्री प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए हम कम मटेरियल और कम कीमत में बहुत सारे फाइटर जेट तैयार किए जा सकते हैं। पूरी डेवलपमेंट क्या है छोटे से वीडियो में समझते हैं, लेकिन भारत की इस बढ़ती तरक्की के लिए इस वीडियो को छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अभी तक तो आपने यही सुना होगा कि थ्री प्रिंटिंग का इस्तेमाल करते हुए रॉकेट्स तैयार किए गए हैं, इंजन्स बनाए गए, घर तैयार किए गए, लेकिन अब जब बात आ चुकी है फाइटर जेट्स की तो इसमें भारत सबसे पहले कदम रखने जा रहा है। रिसेंटली रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत का जो fifth generation fighter jet programme है, जिसे हम एमका यानी कि एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के नाम से जानते हैं, इसमें थ्री प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी का बड़े स्तर पर इस्तेमाल किया जाएगा। जहां इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए हम इसकी कीमत को कम कर सकते हैं, मैक्सिमम प्रोडक्शन कर सकते हैं बहुत ही कम समय के साथ, और एक फाइटर जेट को तैयार करने में जितना ज़्यादा मटेरियल इस्तेमाल होता है, करीब करीब उसके 50 टू 60 परसेंट मटेरियल में ही एक फाइटर जेट तैयार किया जा सकता है। यानी कि बहुत ही मिनिमम वेस्टेज हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। और अब कौन सी कंपनी यहाँ पर हाथ बढ़ा रही है इसकी बात करते हैं तो भारत के फिफ्थ जनरेशन प्रोग्राम में एच यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड सबसे बड़ी प्लेयर है और ये लगातार देश की उन सभी कंपनीज के साथ पार्टनरशिप और एग्रीमेंट्स करने में लगे हुए हैं जो इस तरीके की थ्री टेक्नोलॉजीज पर काम करती हैं। और अगर डीपली बात की जाए तो यहाँ पर सीएनसी मशीन, जिसे हम कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोल मशीन के नाम से जानते हैं, इसका इस्तेमाल करते हुए फाइटर जेट तैयार किया जाएगा, जिससे इसे हाई क्वालिटी फिनिशिंग होगी, जॉइंट्स नहीं होंगे और इसे स्टेल्थ डिजाइन आसानी से दिया जा सकता है। और रिपोर्ट्स के मुताबिक यहाँ पर भी दो कंडीशंस पहले तैयार की जाएंगी। पहले एक ऐसी प्रोटोटाइप मशीन तैयार की जाएगी जिससे हम प्रोटोटाइप लेवल के फाइटर जेट्स तैयार कर सकते हैं और उसी प्रोटोटाइप के बेसिस पर उसकी सारी क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज को आसानी से टेस्ट किया जा सकता है। यानी कि हम अलग अलग जनरेशन के फाइटर जेट को एक ही मशीन पर तैयार करते हुए उनके सभी प्रकार की टेस्टिंग कर सकते हैं। इसके अलावा बड़े स्केल पर जब हमें फाइटर जेट्स तैयार करने होंगे तो उसी प्रोटोटाइप मशीन के बेसिस पर बड़ी मशीन तैयार करते हुए फाइटर जेट को आसानी से तैयार किया जा सकता है। कुछ सालों पहले चीन ने इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया था, लेकिन वो कुछ खास सक्सेसफुल नहीं रही। लेकिन अब भारत इन सभी चैलेंजेस को एक्सेप्ट करते हुए इसमें बड़ा कदम रख चुका है। अगर हम इससे होने वाले सबसे बड़े फायदों की बात करें तो सबसे पहला, फाइटर जेट में जितने भी मेन इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट्स हैं इन्हें बहुत ही कम समय में तैयार किया जा सकता है। कम लागत में फाइटर जेट तैयार होगा, हल्के वजन के साथ तैयार होगा जो कि कम फ्यूल कंज्यूम करेगा और होने वाले एरर्स यहाँ पर जीरो परसेंट देखने को मिलेंगे, जिससे फाइटर जेट्स की परफॉर्मेंस हंड्रेड परसेंट और एफिशिएंसी भी नाइन्टी परसेंट से ज्यादा देखने को मिल सकती है। अभी भारतीय कंपनीज के लिए ये एक चैलेंज है, लेकिन इसमें कदम रखना ही भारत के लिए बड़ी जीत मानी जा रही है। क्या कुछ कहना है इस पर हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।